नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया कि क्या मार्केट में गिरावट बढ़ सकती है और अगर ऐसा होता है तो कौन से लेवल्स आ सकते हैं। हमने Nifty, bank Nifty, mid cap, small cap सब कुछ डिस्कस किया है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा ज़रूर देख लीजिए। तो जब भी मार्केट नीचे आती है तो इन्वेस्टर्स के लिए वो एक अपॉर्चुनिटी होती है अच्छे शेयर्स को सस्ते दाम पर खरीदने के लिए। तो आज हम तीन इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ के बारे में बात करने वाले हैं जिससे हम गिरावट का फायदा उठा सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए वेल्थ जनरेट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट आइडिया क्या है ये शेयर करने से पहले इन्वेस्ट कैसे करना है, सिस्टमैटिकली कैसे करना चाहिए, ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले अपने कैपिटल को चार पार्ट में डिवाइड करना है। हम अज्यूम करते हैं कि हमारा कैपिटल सौ रुपये का है, तो ऐसे में चार पार्ट में डिवाइड करना है। सबसे पहला पार्ट हो गया बीस रुपये का। ये बीस रुपये हमें पहले सपोर्ट पे निवेश करना है। अब ये पहला सपोर्ट कहाँ पर है ये सब मैं आपको चार्ट पर दिखाऊंगा। बाकी का बीस रुपये दूसरे सपोर्ट पे निवेश करना है और तीसरे सपोर्ट पे हमें तीस रुपये निवेश करना है। अब यहाँ पर तीस रुपये क्यों? क्योंकि मार्केट नीचे आ गया है तो जितना नीचे आता है उतना हमारे लिए अच्छा होता है, तो वहाँ पर हमें ज़्यादा खरीदना चाहिए, इसीलिए तीसरे सपोर्ट पे हमें तीस रुपये निवेश करना है। तो अब तक हमारे सेवेंटी रुपीज़ का निवेश हो चुका है। बाकी का जो तीस रुपये है वो हमारा एसआईपी फंड है। एसआईपी फंड से मेरा क्या मतलब है कि तीस रुपये को एसआईपी के वे में हम इन्वेस्टमेंट करते जाएंगे। एवरी मंथ दो रुपए का हम निवेश करने वाले हैं, इससे पंद्रह महीनों के लिए हम कवर हो जाएंगे। जनरली मार्केट में जब भी गिरावट होती है, करेक्शन चल रहा होता है, तो एक साल से ज़्यादा नहीं चलता है, पंद्रह सोलह महीने में वो ख़त्म हो जाता है। इसीलिए यहाँ पर ये पंद्रह महीनों के लिए हम एसआईपी करते जाएंगे। इसका एक और रीज़न ये है, कई बार क्या होता है जब हम वेट करते हैं कि मार्केट नीचे आएगा, सपोर्ट टू पे या सपोर्ट थ्री पे आएगा, तब हम खरीदारी करेंगे, तब बड़ा पैसा लगाएंगे, लेकिन मार्केट कई बार सेम लेवल पे आपको दो तीन महीने निकाल देता है और वहीं से ऊपर चला जाता है, तो अपॉर्चुनिटी मिस हो जाती है। ऐसा ना हो, इसीलिए हमारा थर्टी परसेंट का पैसा तो इन्वेस्ट होने ही वाला है। अगर कोई भी सपोर्ट नहीं भी आया तो भी तीस रुपए का जो हमारा निवेश है वो तो होने ही वाला है, इससे सेफ्टी भी हमें मिल जाती है। सबसे पहला इन्वेस्टमेंट आइडिया और कोई नहीं, निफ्टी फिफ्टी है। निफ्टी फिफ्टी अपने आप में पचास स्टॉक्स का एक Portfolio है। इंडिया की टॉप कंपनीज निफ्टी फिफ्टी में आती है। Reliance industry, HDFC bank, TCS जैसी बड़ी कंपनीज निफ्टी फिफ्टी में इंक्लूडेड है। तो यहाँ पर हमें कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है, कौन से स्टॉक सिलेक्ट करें, कितना एलोकेशन देना है, वो सब कुछ एनएसई वाले करने वाले हैं। हमें सिर्फ यहाँ पर इन्वेस्ट करना है अच्छे प्राइस पे। तो यहाँ पर सबसे पहला इंस्ट्रूमेंट हो जाता है निफ्टी फिफ्टी। इन्वेस्ट कैसे करना है तो Niftybees आप ले सकते हैं, ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या फिर इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं।
अब सपोर्ट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर जो पहला सपोर्ट नज़र आता है वो है 16,000 का level. 16,000 as a strong resistance देखने को मिला था, उसके बाद जो ब्रेकआउट हुआ शानदार तेज़ी देखने को मिली, तो 16,000 को ये अप्रोच कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा ये पहला सपोर्ट हो जाता है जहाँ पर हम निवेश कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट कौन सा है? दूसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट उससे ज़्यादा दूर नहीं है, 15,400 15,500 के आसपास है। पहले ये रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिला, फिर ये सपोर्ट की तरह देखने को मिला है। इतना नज़दीक है फिर भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। उसका मेन रीज़न ये है कि ये जो कंसोलिडेशन रहा ये छोटा नहीं था, दो महीने का कंसोलिडेशन था, इसीलिए इसका अपर रेंज और लोअर रेंज दोनों ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहला बीस रुपये का निवेश हमारा हो गया सोलह हज़ार पे, बाकी का बीस रुपये हो गया हमारा पंद्रह हज़ार चार सौ पाँच सौ पे, और जो तीसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट नज़र आता है वो 14,500 के लेवल पे, 15,000 भी लेवल है लेकिन मेन सपोर्ट फिलहाल यहाँ पर चेंज हो जाता है। 14,500 आप देख पाएंगे यहाँ पर भी अच्छा खासा इसने कॉन्सोलिडेट किया था, सपोर्ट लिया था। दो तीन महीने यहाँ पर सपोर्ट लेने के बाद आपको तेज़ी देखने को मिली थी। तो ये हमारा तीसरा सपोर्ट हो जाता है, एस थ्री हो जाता है, जहाँ पर हम निवेश करेंगे तीस रुपये का, तो सत्तर रुपये का निवेश हो गया। लेकिन कई बार क्या होता है, इतनी गिरावट नहीं होगी, कई सेंटिमेंट आपको सुधरता हुआ नजर आएगा और मार्केट एस टू से ही आपको रिटर्न होता हुआ नजर आ सकता है। इसीलिए हमने तीस रुपये का एस I P का फंड रखा है। एवरी मंथ यहाँ पर हम दो दो रुपए का निवेश करते जाएंगे, टू टू परसेंट का आपका कैपिटल एवरी मंथ यहाँ पर इन्वेस्ट होता जाएगा। हमारा दूसरा इन्वेस्टमेंट आइडिया है निफ्टी नेक्स्ट 50। निफ्टी 50 में टॉप 50 कंपनीज होती है और निफ्टी नेक्स्ट 50 में होती है 51 से करके 100 तक की कंपनी। तो ये भी टॉप कंपनीज हैं लेकिन निफ्टी 50 से पीछे हो जाती है। यहाँ पर ग्रोथ कंपेरेटिवली आपको ज़्यादा देखने को मिलती है और जब गिरावट भी होती है तो गिरावट भी थोड़ी बहुत ज़्यादा ही हो जाती है। निफ्टी फिलहाल 12% नीचे है लेकिन निफ्टी नेक्स्ट 50 में हमें 16% के नेगेटिव रिटर्न्स दिखाई पड़ते हैं अपने ऑल टाइम हाई से। तो इसीलिए यहाँ पर वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है। जो ज़्यादा वॉलेटिलिटी चाहते हैं, निफ्टी से थोड़ा बेटर रिटर्न्स चाहते हैं, जो थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं, ये चार परसेंट का अगर आप रिस्क लेने को तैयार हैं तो यहाँ पर रिटर्न्स भी आपको पाँच छः परसेंट के बेटर मिल जाते हैं और लॉन्ग टर्म में ऑफकोर्स इससे बहुत अच्छा फर्क पड़ता है। और एक पॉजिटिव बात यहाँ पर यह भी है कि इसका एलोकेशन कंपैरेटिवली बेटर है। निफ्टी 50 में 10% का एलोकेशन है रिलायंस को, एचडीएफसी बैंक को, तो 20% का तो वो दो स्टॉक ही रखते हैं। लेकिन निफ्टी नेक्स्ट 50 में ऐसा नहीं है, यहाँ पर टॉप एलोकेशन आपको 4.22% का नजर आता है। तो वेल डाइवर्सिफाइड Portfolio है निफ्टी नेक्स्ट 50। तो जिसके पास थोड़ा सा रिस्क लेने की कैपेसिटी ज़्यादा है, निफ्टी से ज़्यादा वो रिस्क ले सकते हैं, वॉलेटिलिटी को सहन कर सकते हैं, उनके लिए निफ्टी नेक्स्ट 50 एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकता है। यहाँ पर आप निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। तो पहला सपोर्ट कौन सा है? एस वन हमें ज़्यादा दूर नज़र नहीं आता, यहाँ पर आप देख पाएंगे सपोर्ट लिया था थोड़ा बहुत कॉन्सोलिडेट किया था, उसके बाद तेज़ी देखने को मिली थी। तो सबसे पहला सपोर्ट तो यही हो जाता है। ऑलरेडी यहाँ पर हमें 16-17 परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, तो यहाँ पर हमारा हो गया बीस रुपये का निवेश हमने कर दिया। दूसरा सपोर्ट जो हमें नजर आता है वो अप्रॉक्सीमेटली 36,000 का लेवल है। ये इंपॉर्टेंट इसीलिए क्योंकि यहाँ पर अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया था और ये इसका हायर रेंज है, तो 36,000 पे हमने बीस रुपए का निवेश कर दिया। और तीसरा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 33,000 का लेवल, क्योंकि ये लोअर रेंज है, यहाँ पर आपको सपोर्ट नजर आते हैं। 33,000 का लेवल यहाँ पर S3 की नज़र नज़र आता है, जहाँ पर हम तीस रुपये का निवेश कर देंगे। ये इंपॉर्टेंट इसीलिए भी है क्योंकि ये पहले ऑल टाइम हाई के भी करीब था। ऑल टाइम हाई अप्रॉक्सीमेटली 32,000 का लेवल है, तो ये 33,000 के ऑफकोर्स नज़दीकी नज़र आता है। तो इस हिसाब से भी 33,000, 32,000 काफ़ी ज़्यादा अच्छा सपोर्ट है। और बाय चांस हमें 33,000 नज़र नहीं आता, यहीं से कुछ रिवर्स हो जाता है, तो हमारा जो थर्टी रुपीज़ का एस I P fund है, दो दो रुपए का निवेश तो हर महीने हम यहाँ पर करने ही वाले हैं। और अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी क्योंकि जिस प्रकार का सेंटिमेंट है और जिस प्रकार का यहाँ पर ब्रेकडाउन आपको देखने को मिला है निफ्टी में, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में, जिस प्रकार से गिरावट हो रही है, इन्फ्लेशन है, ये सब बहुत सारे आपको नेगेटिव पॉइंट्स मार्केट में नजर आते हैं, तो एकदम से आपको एक ही महीने में निफ्टी वापस ऑल टाइम हाई तक जाता हुआ नजर नहीं आने वाला है। आपको इनफ टाइम मिलेगा, आपके थर्टी रुपीज़ यहाँ पर मिनिमम कुछ नहीं तो भी बीस पच्चीस रुपये का इन्वेस्टमेंट तो हो ही जाएगा। निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई तक पहुंचेगा उससे पहले आपका ये एसआईपी का फंड खत्म होने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो आपका इन्वेस्टमेंट कंटिन्यूअसली होता जाएगा और यहाँ पर हम लमसम इन्वेस्टमेंट का भी फायदा उठा पाएंगे। तो इससे हमारा डबल फायदा है, एसआईपी प्लस लमसम हम यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। हमारा तीसरा इन्वेस्टमेंट आइडिया भी एक Portfolio ऑफ स्टॉक्स है, लेकिन ये Portfolio एनएसई ने नहीं बनाया, ये Portfolio मैंने बनाया है। PFP Super SIP मैंने एक आध साल पहले आपके साथ शेयर किया था। यहाँ पर रिलायंस है, HDFC bank, Bajaj finance, HUL, TCS, L&T, ये छह कंपनीज है। इसका एक स्मॉल केस मैंने आपके साथ शेयर किया था फरवरी 22 को 2021 में ये शेयर किया था। इसने 13% के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। मार्केट इतना गिर गया है, 13% के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं, जबकि निफ्टी के पॉजिटिव रिटर्न्स हमें 10% के नजर आते हैं। तो निफ्टी के कंपैरिजन में ये Portfolio ऑफ स्टॉक्स आपको बेटर परफॉर्म करता हुआ नजर आता है। ये वेल डाइवर्सिफाइड Portfolio है। रिलायंस इंडस्ट्री अपने आप में काफ़ी ज़्यादा वेल डाइवर्सिफाइड है। यहाँ पर टेलीकॉम में भी निवेश हो जाता है, रिटेल में हो जाता है, ओ टू सी बिजनेस में हो जाता है, H D F C bank banking में निवेश हो जाता है, Bajaj finance N B F C fastest growing N B F C है, H U L F M C G हो जाता है, T C S I T company है, L and T construction company. तो यहाँ पर वेल डाइवर्सिफाइड Portfolio है, क्वालिटी स्टॉक्स हैं। ये पांचों स्टॉक निफ्टी 50 का हिस्सा है।
अलग अलग सेक्टर से मैंने ये स्टॉक सिलेक्ट किए थे, जो अलग अलग सेक्टर है उसके टॉप स्टॉक्स मैंने सिलेक्ट कर दिए, एक स्मॉल केस बनाया और हर एक शेयर को यहाँ पर एक एक ईच क्वांटिटी यहाँ पर खरीदा है, ज़्यादा नहीं, हर एक स्क्रिप्ट का सिर्फ एक शेयर हम यहाँ पर मंथली बेसिस पे खरीद सकते हैं। रिटर्न्स आप देख सकते हैं 13.68% के रिटर्न बना कर दिए हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो जाता है तकरीबन 17,000 का, 17,000 का इन्वेस्टमेंट हो जाता है। तो इन्वेस्टमेंट कैसे करना है, मंथली बेसिस पे आप एसआईपी करने के बारे में सोच सकते हैं। 17,000 की एसआईपी सब लोग कर पाए ना कर पाए, इसलिए जो पहले दो इन्वेस्टमेंट आइडिया है वो भी मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। निफ्टी 50 का जो ईटीएफ है वो तो आपको पता ही होगा, Niftybees है, Niftybees आपको पता ही होगा, निपॉन का है, वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हमें नज़र आता है। और यहाँ पर जो निफ्टी नेक्स्ट 50 का था उसका नाम है Juniorbees, तो वहाँ पर आप निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट कम हो जाता है, हज़ार रुपये के अंदर भी हो जाएगा। जितनी क्वांटिटी आपको खरीदना है उस हिसाब से आप अपना इन्वेस्टमेंट प्लान कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.